Hello everyone and once again welcome to WsCube Tech. Guys, इस पर्टिकुलर वीडियो से हम लोग बात करने वाले हैं अबाउट Ecommerce SEO. तो गाइस, हम लोग जो शुरुआत करने वाले हैं वो है हमारा Ecommerce SEO के लिए हम लोग Keyword Research किस तरीके से करते हैं। सो गाइस, जो Ecommerce SEO के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आपका कोई ई कॉमर्स स्टोर है और उसके लिए आप Keyword Research करना चाहते हैं, आप अपने प्रोडक्ट्स को रैंक कराना चाहते हैं, कैटेगरीज को रैंक कराना चाहते हैं, तो उसके लिए सबसे ज़रूरी ये है कि सबसे पहले आप अपनी वेबसाइट के स्ट्रक्चर को समझने की कोशिश करें, क्योंकि जितनी भी ई कॉमर्स की स्ट्रैटेजी अभी आप लोग आगे देखेंगे जो हम आपसे डिस्कस करेंगे, वो सारी स्ट्रैटेजीज रिवॉल्व करती हैं इस चीज़ के अराउंड कि आपकी वेबसाइट का स्ट्रक्चर कैसे है। जैसे अगर हम लोग यहाँ पर Keyword Research की बात करें तो बेसिकली जब हम Keyword Research को समझने की कोशिश करते हैं तो आपके दिमाग में सबसे पहले क्या आता है कि यूजर कोई कीवर्ड टाइप करता है, इसका मतलब वो उस टाइप के, उस नेचर के प्रोडक्ट में या उस स्पेसिफिक प्रोडक्ट में इंटरेस्ट रखता है। तो वो प्रोडक्ट आपकी वेबसाइट के ऊपर किस तरीके से ऑर्गेनाइज है, वेबसाइट का स्ट्रक्चर किस तरीके से है, इसके ऊपर डिपेंड करता है कि आप जो अपनी Keyword Research की प्रोसेस है उसको किस तरीके से आगे बढ़ाएंगे। तो एक जो बहुत ही जनरल सा Ecommerce Website का स्ट्रक्चर होता है या जो बहुत ही बेसिक जो ई कॉमर्स का स्ट्रक्चर होता है वो ये होता है कि हमारे पास हमारा होम पेज होता है और उसके बाद हमारे पास कैटेगरी पेजेस होते हैं और उसके बाद हमारे पास प्रोडक्ट्स वाले पेजेस होते हैं। तो जनरली जो हमारा एफर्ट रहता है नई वेबसाइट के लिए, इस बात को नोट करिएगा थोड़ा, जो जनरली हमारा एफर्ट रहता है नई वेबसाइट के लिए, नई वेबसाइट को रैंक कराने के लिए, उसमें जो हम Keyword Research करते हैं या जो हम सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन के ज़्यादा से ज़्यादा एफर्ट्स लगाते हैं। देखो, जब हम एफर्ट्स की बात कर रहे हैं तो बेसिकली एफर्ट का ही एक पार्ट है Keyword Research करना, राइट। तो जब मैं ये कह रहा हूँ कि हम सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन के एफर्ट करते हैं, इसका मतलब हम बात करें कि किस टाइप से हम उसकी Keyword Research और बाकी चीज़ें और जो हमारे बैकलिंक्स हैं वो सारी चीज़ें और पेज का optimization, on page optimization, off page optimization, ये सारी चीज़ें करेंगे, टेक्निकल ऑप्टिमाइजेशन, ये सारी चीज़ें करेंगे। तो ज़्यादातर हमारा जो फोकस रहता है Ecommerce Website में वो कैटेगरी पेजेस के ऊपर रहता है। बट इसका मतलब ये नहीं है कि आप प्रोडक्ट पेजेस को ऑप्टिमाइज नहीं करते, इसका मतलब ये नहीं है कि आपके जो चेकआउट के पेज होते हैं उसको आप ऑप्टिमाइज नहीं करते। सारी चीज़ों को हम ऑप्टिमाइज करते हैं, बट नई वेबसाइट के लिए, जैसे मैंने अभी बताया, आपको नोट करके रखना है, नई वेबसाइट के लिए आपका जो मेजर फोकस होना चाहिए वो इस बात के ऊपर होना चाहिए कि आपके कैटेगरी पेजेस या आपका जो होम पेज है वो रैंक करे। अब वेबसाइट बहुत अलग-अलग तरीकों की हो सकती है गाइस। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर, यहाँ पर आपको एक जोधपुरी फर्नीचर नाम से वेबसाइट दिख रही है। तो हमें ये बात समझ में आ गया कि ये वेबसाइट के ऊपर जितने भी प्रोडक्ट्स हैं वो फर्नीचर कैटेगरी के हैं। वहीं पर अगर हम दूसरा एग्जाम्पल ले, जैसे हम अमेजॉन का एग्जाम्पल लेते हैं, फ्लिपकार्ट का ले लेते हैं, या फिर ऐसी वेबसाइट का एग्जाम्पल अगर आप लेना चाहें जहां पर मिक्स कैटेगरीज होती है, मतलब वो जो वेबसाइट है वो डिफरेंट डिफरेंट निशेस के या डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज के प्रोडक्ट में डील करती है, तो ये दोनों वेबसाइट्स बिल्कुल अलग हैं। यहाँ पर हम लोग अभी बात करें, जैसे यहाँ पर आप।
जोधपुरी फर्नीचर ये वाली ये जो वेबसाइट है, पहले हम लोग इसका जो स्ट्रक्चर है उसका ऑडिट कर लेते हैं ताकि आपको समझ में आ जाए कि हम जो Keyword Research के प्रोसेस को स्टार्ट करेंगे उसके पीछे हमने फाउंडेशन क्या बनाई है और जो भी हम स्टेप्स ले रहे हैं उनके पीछे का रीज़न क्या है। या जो मैंने आपको बताया कि अगर ये एक नई वेबसाइट है तो हम शुरुआत कहाँ से करेंगे, कैटेगरी पेजेस से। हम पहले कोशिश करेंगे कि हमारे कैटेगरी पेजेस जो हैं वो रैंक होना स्टार्ट हो। तो गाइज यहाँ पर जब हम लोग आते हैं अपनी वेबसाइट के ऊपर तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हो ये सारे हमारे कैटेगरी पेजेस हैं। जैसे अगर हम लोग यहाँ बेडरूम पे आए तो बेड्स जो आप देख रहे हो these are basically category pages. तो यहाँ पर अगर हम लोग एक किंग साइज बेड वाला पेज ओपन कर लेते हैं और साथ ही साथ हम लोग डाइनिंग पे आ जाते हैं और यहाँ पर हमारे पास एक कैटेगरी है डाइनिंग चेयर्स की, इसको मैं ओपन कर लेता हूँ, राइट। तो जैसे ही मैं किंग साइज बेड्स के ऊपर जाऊंगा आप देखोगे कि यहाँ पर जो बेड्स हैं वो बहुत सारे हैं, ठीक है, क्योंकि हम कैटेगरी वाले सेक्शन के ऊपर आ चुके हैं, कैटेगरी वाले लेवल पर हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो बहुत सारे बेड्स हैं। अब बेड्स के नाम को समझने की कोशिश करो, देखो Olivia king size beds with uplift storage, तो बहुत ही कम लोग हैं जो इस टाइप से जो है हमारे प्रोडक्ट को सर्च करने की कोशिश करेंगे। लोग जनरली क्या सर्च करते हैं, लोग सर्च करेंगे बेड्स, ठीक है, बाई बेड्स ऑनलाइन। हम लोग को पता है कि अभी हम लोग अगर Keyword Research करने पर भी जाएं तो आप देखोगे कि इस टाइप की जो क्वेरीज होती हैं जैसे बेड्स विद स्टोरेज, तो हो सकता है ये लोग सर्च करें, बट एग्जैक्टली बहुत ज़्यादा डीप में जाकर लोग नहीं सर्च करते हैं। और आपका जो इंडिविजुअल प्रोडक्ट है, अगर हम उसके नाम को देखें तो Olivia king size beds with uplift storage, Dahlia king size bed, ठीक है, तो लोग ये नहीं सर्च करते। या तो लोग ये सर्च करेंगे wooden beds online, buy wooden beds online, right, या वो सर्च करेंगे king size beds online, buy king size beds online, buy queen size beds online, buy beds with storage online और बाई ऑनलाइन बेड्स, राइट। इस टाइप से चीज़ें सर्च करेंगे, बहुत स्पेसिफिक नहीं जाते हैं। अब जब यूज़र की क्वेरी इस टाइप की है, यानी कि यूज़र की जो क्वेरी है उसके हिसाब से जो हमारा कैटेगरी पेज है वो फिट बैठता है। तो गाइज इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, अपने एफर्ट्स को स्टार्ट करते हैं, या जो Keyword Research है उसको स्टार्ट करते हैं हम लोग कैटेगरी पेजेस से, राइट। तो गाइज यहाँ पर जैसे आप देख सकते हैं कि ये वाला जो हमारा एक स्पेसिफिक पेज है और ये कैटेगरी पेज है, और अगर हम लोग कैटेगरी देखें इसकी तो किंग साइज बेड्स हैं, ठीक है। तो लोग हो सकता है इस टाइप से सर्च करते हो king size beds in Bangalore, तो हम उस टाइप की ऑडियंस को कैटर करना चाहते हैं या उस टाइप की जो सर्चेज हैं वहां पर हम रैंक होना चाहते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हम इस टाइप के कीवर्ड्स को लेकर जो है वो एफर्ट्स अपने कर सकते हैं, इस कैटेगरी पेज को ऑप्टिमाइज कर सकते हैं। किस टाइप के कीवर्ड्स को, जो हमारे किंग साइज बेड्स, फर्नीचर, इस टाइप के जो हमारे कीवर्ड्स हैं। अब हम इंडिविजुअल के ऊपर नहीं जा रहे हैं, बात समझ में आई। तो यहाँ पर क्योंकि वेबसाइट्स भी ई कॉमर्स में वेबसाइट्स बहुत बड़ी बड़ी होती हैं, यहाँ पर तो आप देख रहे हो कुछ ही कैटेगरी पेजेस हैं, बट कहीं कहीं पर ऐसा होता है कि बहुत सारी कैटेगरीज होती है। फॉर एग्जाम्पल ऐसा भी होता है कि एक वेबसाइट के ऊपर जैसे कि पचास कैटेगरीज है और हर पचास कैटेगरी के अंदर दो दो सौ प्रोडक्ट्स है, तो आप देख सकते हो कितने ज़्यादा प्रोडक्ट हो जाते हैं। अगर इतने ज़्यादा प्रोडक्ट हो जाएंगे तो किस तरीके से हम लोग एक इंडिविजुअल प्रोडक्ट को ऑप्टिमाइज करेंगे नई वेबसाइट के लिए, राइट। अभी तो वो बिल्कुल नई वेबसाइट है, अभी उसकी डोमेन अथॉरिटी भी उतनी अच्छी नहीं हुई है, उसकी जो पेज अथॉरिटी है वो भी उतनी अच्छी नहीं हुई, उसकी बैकलिंक्स की प्रोफाइल भी उतनी अच्छी नहीं है। तो अगर हम इंडिविजुअल पेज लेवल पर अपने एफर्ट्स लगाने लगे तो आप समझ सकते हो कि हमें हर एक प्रोडक्ट को रैंक कराने के लिए कितनी कोशिश करनी पड़ेगी। अगर नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स ज़्यादा हैं तो, अगर तीन चार पाँच नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स हैं केवल एक कैटेगरी के अंदर, तब हम स्ट्रैटेजी को और ज़्यादा रिफाइन कर सकते हैं और वापस पेज लेवल पर जाकर जो हमारे Keyword Research है वो कर सकते, पेजेस को रैंक कराने की पूरी कोशिश कर सकते हैं। बट अगर बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट्स हैं तो प्रॉब्लम होने वाली है। ऐसे केस में हम लोग क्या करते हैं कि हम लोग कैटेगरीज को रैंक कराने की कोशिश करते हैं। फाइन। तो सबसे पहला जो रूल है जो आपको ध्यान रखना है कि ई कॉमर्स में हम नई वेबसाइट के लिए स्टार्ट कैसे करेंगे, कैटेगरी से रैंक कराने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हो Keyword Research जो मैंने यहाँ पर कुछ पॉइंट्स लिखे हुए हैं। E commerce store keywords are generally of high buying intent. तो हमारा जो टारगेट है वो इस टाइप की कीवर्ड्स के अराउंड होना चाहिए जहां पर लोग बाई वर्ड का यूज कर रहे हैं, जहां पर लोग ऑनलाइन वर्ड का यूज कर रहे हैं, राइट, जहां पर लोग परचेज वर्ड का यूज कर रहे हैं। तो इस टाइप के जो वर्ड्स होते हैं तो उनसे हमें ये पता चलता है कि जो यूजर की क्वेरी है वो बाइंग इंटेंट, यूजर खरीदना चाहता है। जैसे बाई ऑनलाइन सोफा, राइट, या buy sofa online, right, buy sofa online, buy chairs online. तो इस टाइप की जो क्वेरीज होती हैं, buy best chairs, best chairs online, best chairs online. तो गाइस इस टाइप की जो क्वेरीज होती है वो हमें बताती है कि ये क्वेरीज हाई बाइंग इंटेंट की, मतलब इस टाइप की क्वेरीज के ऊपर यूजर जो है अगर सर्चेस कर रहा है या इस टाइप की क्वेरीज को सर्च कर रहा है तो उसके चांसेस ज्यादा हैं कि वो प्रोडक्ट को लेगा। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से हमारी कोशिश रहती है कि हम इस टाइप के जो हमारे कीवर्ड्स हैं उनको पहले टारगेट करें और कैटेगरी पेजेस को इसलिए टारगेट करते हैं क्योंकि कैटेगरी एक ब्रॉड चीज होती है और प्रोडक्ट उसके नीचे होते हैं, तो हम हर एक इंडिविजुअल प्रोडक्ट के ऊपर जाकर स्टार्टिंग में उतना एफर्ट नहीं कर पाएंगे। सेकेंड पॉइंट वही है जो यहाँ पर लिखा हुआ है, main focus is on category pages and home pages. Also keyword research depends on the number of the products and the depth of the category. Depth of category मतलब विड्थ की बात करें, कितनी सारी कैटेगरीज हैं आपके पास, दैट इज बेसिकली विड्थ। कितनी डेप्थ है कैटेगरीज की, दैट इज बेसिकली कितने उस कैटेगरी के अंदर आपके पास प्रोडक्ट्स हैं या सब कैटेगरी भी है आपके पास, right. We majorly not focus on products keywords because the search volume and the intent of that particular product is quite low. ठीक है, इंडिविजुअल लेवल पर जैसे शूज की बात करते हैं तो लोग क्या सर्च करेंगे, लोग सर्च करेंगे नाइकी शूज, लोग सर्च करेंगे यहाँ पर लेट्स से एग्जांपल ही हम लोग ले रहे हैं एडिडास शूज, ठीक है, लोग सर्च करेंगे यहाँ पर स्पोर्ट्स शूज।
लोग सर्च करेंगे यहाँ पर बेस्ट स्पोर्ट्स शूज, जिस टाइप के लोग क्वेरीज कर सकते हैं, बेस्ट स्पोर्ट्स शूज। लोग यहाँ पर सर्च करेंगे best sports shoes under 2000, okay, best sport shoes under 2000, इस टाइप की क्वेरीज लोग करेंगे। तो हमें इस टाइप की क्वेरीज को कैटर करना। अब आपको समझ में आ गया होगा, अगर आप नाइकी के 50 प्रोडक्ट्स बेच रहे हैं, 50 शूज बेच रहे हैं, तो आपकी वेबसाइट का स्ट्रक्चर किस टाइप का होगा। आपकी वेबसाइट का स्ट्रक्चर इस टाइप का होगा कि यहाँ पर आपकी वेबसाइट का नेम है, लेट्स से हम लोगों ने जो एग्जांपल लेना है वो WsCube Tech ले लिया, यहाँ पर हमारी वेबसाइट का नेम है और उसके बाद हमारे पास अलग अलग कैटेगरीज हैं। मान के चलते हैं कि हम यहाँ पर शूज़ बेच रहे हैं, ये हमारे फॉर्मल शूज़ हैं एंड उसके बाद यहाँ पर हमारे पास स्पोर्ट्स शूज़ हैं, उसके बाद यहाँ पर हम लोफर्स मान सकते हैं, लोफर्स हम लोग सेल कर रहे हैं, राइट। यहाँ पर कैजुअल्स हैं, यहाँ पर पार्टी वेयर शूज़ हैं, तो ये हमारे अलग अलग हैं, ठीक है। अब यहाँ पर अगर हम स्पोर्ट्स शूज़ की बात करें तो स्पोर्ट्स शूज़ में हमने सब कैटेगरी बना दी। सब कैटेगरी, ये मैं आपको वेबसाइट का स्ट्रक्चर बता रहा हूँ, जैसे नाइकी है एंड देन उसके बाद यहाँ पर हमारे पास एडिडास है, ठीक है, उसके बाद हमारे पास यहाँ पर प्यूमा है, उसके बाद हमारे पास कोई दूसरी ब्रांड हम लोग ले लेते हैं जैसे एसेक्स है, ठीक है। तो ये हमारे पास अलग अलग ब्रांड्स हैं जिनके हम लोग स्पोर्ट्स शूज़ बेच रहे हैं। अब नाइकी के अंदर अगर हम लोग देखेंगे तो लगभग हमारे पास 50 प्रोडक्ट्स हैं और इनके नाम कैसे होंगे, ये प्रोडक्ट के नाम कैसे होंगे, इसके नाम होंगे कुछ इस टाइप से, नाइकी एक्स, कुछ रैंडम सा number, sport shoe, okay, sport shoe for man, right, इस टाइप से होंगे। यहाँ पर हम कुछ क्वेरीज को और भी ऐड कर सकते हैं, लोग ऐसे भी सर्च करते हैं Nike shoes for men, right, buy Nike shoes for men, online Nike shoes for men, इस टाइप से भी क्वेरीज लोग सर्च करते हैं। ओके, यहाँ पर मैं इसको लिख देता हूँ buy Nike shoes for men online या ऑनलाइन फॉर मेन, राइट, इस टाइप से भी सर्च करते हैं लोग। तो यहाँ पर बहुत सारी पॉसिबिलिटीज हो सकती है क्वेरीज की, बट क्या लोग इस टाइप से सर्च करते हैं? नहीं। बट इस टाइप से यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो लगभग 50 प्रोडक्ट्स आपके पास ऐसे होंगे। तो अब आप खुद बताइए कि इस टाइप के इंडिविजुअल प्रोडक्ट को रैंक कराना आसान है अगर हमारे पास मल्टीपल प्रोडक्ट्स हैं, जैसे 50 तो यहाँ हो गए, उसके बाद 50 यहाँ हो गए, और 50 ही नहीं रहते हैं, ये और भी ज़्यादा हो जाते हैं। लेट्स से यहाँ पर हम 100 का एग्जाम्पल ले लेते हैं एक बार, 100 प्रोडक्ट्स यहाँ हो गए, 100 प्रोडक्ट्स हमारे पास यहाँ हो गए, ठीक है। प्यूमा में आ जाते हैं, प्यूमा में हमारे पास 500 प्रोडक्ट्स हैं, 500 ज़्यादा हो गए, हम लोग 100 ले लेते हैं, 100 प्रोडक्ट्स हैं। एसेक्स में हम लोग आ जाते हैं, यहाँ पर हमारे पास 40 प्रोडक्ट्स हैं लेट्स से। तो हमारे पास ये प्रोडक्ट्स बहुत ज़्यादा हो गए। बेसिक ऑप्टिमाइजेशन हम करते हैं, प्रोडक्ट पेज के लेवल पर जो ऑप्टिमाइजेशन की नीड है वो हम करते हैं, बट मेन फोकस किसके ऊपर होता है? मेन फोकस हमारा होता है कैटेगरी के ऊपर, बिकॉज कैटेगरी चेंज नहीं होती। एक और बात समझने की कोशिश करते हैं, लोग अगर स्पोर्ट्स शूज सर्च कर रहे हैं तो आपके जो स्पोर्ट्स शूज का जो पेज है वो चेंज नहीं होगा, बट प्रोडक्ट्स आप डिसकंटिन्यू कर सकते हैं, प्रोडक्ट्स आप रिमूव कर सकते हैं, बहुत सारी चीजें कर सकते हैं। तो इंडिविजुअली जो हमारे एफर्ट्स हैं वो प्रोडक्ट पेज के ऊपर नहीं होने चाहिए। शुरुआत में शुरुआत में हमारे जो एफर्ट्स हैं वो कहाँ पर होने चाहिए, वो हमारे कैटेगरी लेवल पर होने चाहिए या हमारे होम पेज के ऊपर होने चाहिए। बात क्लियर हुई। अब बैकलिंक की भी एक मैं आपको हिंट देता हूँ। फॉर एग्जाम्पल आप बैकलिंक बना रहे हो प्रोडक्ट पेज के लिए, अगर आपने प्रोडक्ट पेज के लिए बैकलिंक बनाया और वो प्रोडक्ट हमने डिसकंटिन्यू कर दिया, कई बार ऐसा होता है प्रोडक्ट डिसकंटिन्यू हो जाता है, प्रोडक्ट को हम रिमूव कर देते हैं वहां से, अब वो प्रोडक्ट अवेलेबल नहीं है मार्केट में या हमें सप्लायर्स वो प्रोडक्ट नहीं दे रहे हैं तो हम उसको रिमूव कर देते हैं। अगर हम उस प्रोडक्ट को रिमूव कर दे रहे हैं तो वहां पर जो बैकलिंक बना हुआ है वो एक तरीके से हमारे लिए निगेटिव हो जाएगा, क्योंकि अब तो वो प्रोडक्ट रिमूव हो गया, बट कैटेगरी नहीं रिमूव होती है। ये हो सकता है कि नाइकी के कुछ प्रोडक्ट्स हम बेचने बंद कर दें, बट बेसिकली हम नाइकी बेचना बंद नहीं करेंगे या एडिडास बेचना बंद नहीं करेंगे। तो इंपॉर्टेंस समझ में आ रही है कि जो हमारी वेबसाइट का स्ट्रक्चर है ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि हमें ई कॉमर्स का एसईओ किस तरीके से करना है। और जो इंपॉर्टेंट पॉइंट समझ में आना चाहिए वो ये है कि हम शुरुआत कैटेगरी पेजेस और होम पेज से करते हैं। यहाँ पर नीचे आते हैं और भी आप पॉइंट्स देख सकते हैं यहाँ पर। Sometimes products are also removed and change that might create problem. जो मैंने अभी आपको बताया बैकलिंक्स से रिलेटेड इश्यूज, जो ब्रोकन बैकलिंक्स के इश्यूज हो जाते हैं वो सारे फाइन। तो यहाँ पर हमारे पास इस वेबसाइट का स्ट्रक्चर है, तो अभी आपको समझ में आ गया होगा हम किंग साइज बेड्स या हम बेड्स ऑनलाइन इस टाइप से जो हमारा प्राइमरी कीवर्ड होगा उसके अराउंड हम अपने सीमेंटिक कीवर्ड्स और जो हमारे सेकेंडरी टर्शरी कीवर्ड्स हैं उनको सेलेक्ट करेंगे और फिर फर्दर हम अपनो अपनी जो हमारे पेजेस हैं जहां पर भी हमें उनको इंसर्ट करना है वहां पर हम इंसर्ट करना शुरू कर देंगे। हमारे पास एक और वेबसाइट है, जैसे आप देख सकते हो ये भी एक Ecommerce Website है, अपरेल वेयर्स की एक वेबसाइट है। तो अगर हम लोग यहाँ पर जैसे मेंस में आते हैं तो आप देखोगे वेडिंग शेरवानी जो है दिस इज बेसिकली कैटेगरी, ये हमारी कैटेगरी है। तो हमारा मेन फोकस किस बात के ऊपर होना चाहिए कि हम वेडिंग शेरवानी को टारगेट करें। जो लोग वेडिंग शेरवानी सर्च कर रहे होंगे, buy wedding sherwanis in Jodhpur, buy best wedding sherwani, इस टाइप के जो कीवर्ड्स लोग सर्च कर रहे होंगे वो हम लोग अभी देख लेंगे टूल्स वगैरह में कि उन कीवर्ड्स का सर्च वॉल्यूम कितना है, वो कीवर्ड्स कितने ज़्यादा सर्च किए जा रहे हैं, उसके हिसाब से हम जो अपने एफर्ट्स हैं वो आगे की तरफ बढ़ाएंगे। बट हम इंडिविजुअल लेवल पर जो है बहुत ज़्यादा Keyword Research वो नहीं करते हैं, ठीक है। ऑप्टिमाइज ज़रूर करते हैं बट Keyword Research, बैकलिंक्स की प्रोसेस, ये सारी चीज़ें हम बहुत ज़्यादा यहाँ इंडिविजुअल लेवल पर नहीं करते हैं। बट यहाँ पर अगर आप देखोगे तो रॉयल ग्रूम वेडिंग शेरवानी जैसे ये इस पेज प्रोडक्ट का जो है वो नाम है। तो जनरली कौन royal groom wedding sherwani search करेगा, नहीं करते हैं, राइट। तो गाइस यहाँ पर लेट्स से कि हम इसी की बात करते हैं। यहाँ पर अगर हम लोग यहाँ पर कुछ Keyword Research करना चाहें तो यहाँ पर हम कुछ एग्जाम्पल ले लेते हैं। जैसे हम ये वेडिंग शेरवानी वाला ही ले लेते हैं एक बार के लिए। मैं वेडिंग शेरवानी के ऊपर क्लिक कर रहा हूँ तो मेंस शेरवानीज, वेडिंग शेरवानीज, यूआरएल्स के ऊपर भी हम लोग बात करेंगे। आप देख सकते हो यहाँ पर यूआरएल्स किस टाइप से, इसके ऊपर भी हम लोग बात करेंगे कि ई कॉमर्स में जो हमारे सामने यू आर एल्स होते हैं वो किस टाइप के होते हैं। अब आप देख सकते हो यहाँ पर आपको बड़े सारे जो हैं यहाँ पर प्रोडक्ट्स दिखाई देंगे, ठीक है, बहुत सारे। तो हमारा मेन फोकस क्या होगा कि हम इस पेज को रैंक कराने की कोशिश करें, मतलब वेडिंग शेरवानीज से रिलेटेड जो सर्चेज हो रही हैं उनको हम कैप्चर करने की कोशिश करें, वहां पर हम रैंक होने की कोशिश करें। अब वापस आते हैं हम लोग यहाँ पर, और यहाँ पर कीवर्ड एक्सप्लोरर है, तो मैं एक बार के लिए देखता हूँ वेडिंग शेरवानीज और यहाँ पर इंडिया या शेरवानी हम लोग केवल एंटर करते हैं एक बार के लिए और देखते हैं आर एफ में हम लोग चेक करें तो यहाँ पर जो आप देख रहे हो कीवर्ड डिफिकल्टी वो 15 है, ठीक है, एंड जो सर्च वॉल्यूम है वो है लगभग 2000 के आसपास। सीपीसी अभी हम लोग इग्नोर करेंगे क्योंकि पेड एड्स की हम लोग बात नहीं कर रहे हैं। यहाँ पर मैं एक चीज़ आपको ज़रूर बताना चाहूँगा, देखो यहाँ पर सर्च वॉल्यूम कितना है 2000 के आसपास। अब बहुत ध्यान समझने की कोशिश करना, सर्च वॉल्यूम 2000 के आसपास है, इसका मतलब 2000 लोग on an average monthly searches कर रहे हैं। बट जब सर्चेज होती हैं, जैसे यहाँ पर सर्चेज हुई वेडिंग शेरवानी, यहाँ पर मैं एंटर करता हूँ वेडिंग शेरवानी, अब वेडिंग शेरवानी की सर्चेज हुई, अब ये सर्च इंजन रिजल्ट पेज सामने आता है। चांसेस क्या है कि यहाँ पर 1900 सर्चेस तो हुई एवरेज मंथली सर्चेस जो हमें टूल बता रहा है, इतनी सर्चेस तो हो रही हैं, बट क्या सभी के सभी लोग जो ये सर्च कर रहे हैं वो नीचे आएंगे और केवल और केवल ऑर्गेनिक जो यहाँ पर रिजल्ट्स हैं उन्हीं के ऊपर क्लिक करेंगे? ऐसा नहीं होगा। जब बंदा सर्च करता है, जैसे मैंने यहाँ पर सर्च किया वेडिंग शेरवानी, तो मेरे पास यहाँ पर अपॉर्चुनिटी कि मैं इमेजेस पे चला जाऊँ, मेरे पास यहाँ पर अपॉर्चुनिटी है कि मैं इन एड्स को देख लूँ, मेरे पास मतलब यहाँ पर क्लिक कर दूं, मेरे पास अपॉर्चुनिटी है कि मैं यहाँ पर ऑर्गेनिक रिजल्ट के ऊपर जाऊँ। कहने का मतलब यह है कि सर्चेस भरे 2000 के आसपास हुई, बट जो क्लिक्स हैं वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे। तो हमें यह भी देखना है कि अगर हम सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन करने जा रहे हैं तो सर्च वॉल्यूम के हिसाब से जो ऑर्गेनिक क्लिक्स हैं वो कितने आ रहे हैं। मतलब एक जो कीवर्ड है, बहुत ध्यान समझना इस बात को, एक जो कीवर्ड है वो ऑर्गेनिक क्लिक्स के हिसाब से कितना पावरफुल है, कितने चांसेस हैं कि उसके ऊपर ऑर्गेनिक क्लिक आएगा, या हमें उसके लिए पेड एड्स की तरफ जाना पड़ेगा, या हमें एक मिक्स स्ट्रैटेजी जो है उसको यूज करना, क्योंकि हम यहाँ पर सीख जरूर Ecommerce SEO रहे हैं, but at the end of the day अगर आप एसईओ देख रहे हैं किसी ई कॉमर्स का तो सेल्स भी आपका मेन फोकस होना चाहिए कि भाई वहां से रिजल्ट्स आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं, या कन्वर्जन्स हो रहे हैं या नहीं। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से क्या ये आइडेंटिफाई करना जरूरी नहीं है कि जितने भी हमारी सर्च वॉल्यूम है, जो भी हमें एक स्पेसिफिक कीवर्ड के ऊपर हमें सर्च वॉल्यूम दिख रहा है, क्या उस सर्च वॉल्यूम के अकॉर्डिंग ऑर्गेनिक क्लिक्स हैं या किस परसेंटेज में है। तो ये चीज हमें यहाँ पर आरएफ्स बता के दे देता है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर कीवर्ड डिफिकल्टी मीडियम है, ठीक है, 15 है, तो हम थोड़े बहुत एफर्ट्स के ऊपर स्टार्ट कर सकते हैं। बाकी अगर यहाँ पर आप देखो तो सर्च वॉल्यूम इसका कितना है गाइस, 2000 के आसपास इसका सर्च वॉल्यूम है, बट ऑर्गेनिक क्लिक्स ओनली कितनी मिल रही है हमें, 26%। मतलब 100 लोगों में से केवल 26 लोग ऐसे हैं जो ऑर्गेनिक रिजल्ट्स के ऊपर क्लिक कर रहे हैं। अगर हम इसको एग्जैक्ट कैलकुलेट करना चाहें तो यहाँ पर जो सर्च वॉल्यूम है वो कितना है, 1900 है, तो हम 26% ले लेते हैं 1900 का, ठीक है, point two six into one nine double zero, तो लगभग 500 लोग केवल, मतलब अब यहाँ पर वॉल्यूम, सर्च वॉल्यूम तो 1900 है, बट केवल 500 लोग ऐसे हैं जो ऑर्गेनिक रिजल्ट्स पे क्लिक करें। तो आपको इसके ऊपर तो ध्यान देना ही देना है कि सर्च वॉल्यूम हाई है या कम है, उसके साथ साथ आपको इसके ऊपर भी ध्यान देना है यहाँ पर कि आखिर ऑर्गेनिक क्लिक्स आप कितनी कैप्चर कर पा रहे हैं। नीचे आते हैं, यहाँ पर सेम टर्म्स हैं, वेडिंग शेरवानी 1900, शेरवानी फॉर वेडिंग 1300, sherwani for men wedding, wedding sherwani for men, ये हमारे लिए अच्छा कीवर्ड्स हो सकते हैं, ठीक है। तो मैं एक बार के लिए व्यू ऑल करता हूँ और जो भी हमें यहाँ पर बहुत सारे कीवर्ड्स दिख रहे हैं उनको कीवर्ड डिफिकल्टी के बेसिस पे, वॉल्यूम के बेसिस पे हम लोग देखते हैं, फाइन। एंड यहाँ पर जो हमें क्लिक्स मिल रहे हैं उसमें आप देख रहे हो यहाँ पर ऑर्गेनिक क्लिक्स ओनली 26% हैं। सो गाइस हमें ये भी देखना है यहाँ पर जो आपको ऑर्गेनिक क्लिक्स ओनली दिख रहा है, ठीक है। So we we can figure out जो हमारे बेसिक Keyword Research की जो टेक्निक है वही हमारे यहाँ पर यूज होगी, कोई नए टाइप के Keyword Research यहाँ पर नहीं यूज होती। मतलब जो अप्रोच है वो ज़रूर बदल जाती है, बट जो बेसिक्स हैं कि हमें हाई वॉल्यूम वाले कीवर्ड्स पकड़ने हैं जिनके ऊपर कंपटीशन कम हो उनको पकड़ना है, और अपने ई कॉमर्स वाले जो हमारा कैटेगरी पेज है उसके ऊपर वहीं उसी तरीके से टाइटल में या जो हमारे ई कॉमर्स के ऊपर कंटेंट है उसमें किस टाइप से हमें कीवर्ड्स को रखना है वो सारी चीज़ें उसी टाइप से रहती हैं। हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं बेसिकली Keyword Research की। सो आई बिलीव ये वेडिंग शेरवानी वाला जो कीवर्ड है आ, ये हमारे लिए ठीक है। मेंस वेडिंग शेरवानी ये भी ठीक है, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो नाइन यहाँ पर हमें केवल दिख रहा है। Sherwani design for men wedding with price, इस टाइप से भी लोग क्वेरीज कर रहे हैं। ढाई सौ लोगों ने क्वेरी करी, बट यहाँ पर हमारे पास ये रिजल्ट नहीं जिससे हम ये पता कर सके कि ऑर्गेनिक क्लिक्स हमें किस टाइप से मिल रही हैं। लोग मान्यवर वेडिंग शेरवानी को भी बहुत सारे लोग जो है वो सर्च कर रहे हैं और यहाँ पर थर्टी फाइव परसेंट जो क्लिक्स हैं वो जो है ऑर्गेनिक क्लिक्स आ रही है। में भी इस कीवर्ड के ऊपर बहुत सारे लोग जो है वो एड्स ना रन कर रहे हो, इसलिए ऑर्गेनिक क्लिक्स का नंबर जो है वो ज़्यादा है, फाइन। तो यहाँ पर sherwani for wedding, sherwani for men wedding, इनमें से हम किसी को भी सेलेक्ट कर सकते हैं। तो वॉल्यूम के बेसिस पर अगर हम देखना चाहें तो हम यहाँ से एक प्राइमरी कीवर्ड अपना निकाल सकते हैं। जैसे यहाँ पर हम लोग आ जाते हैं और आप इसके लिए एक्सेल शीट बना सकते हैं अपनी। सो गाइज यहाँ पर हम लोग प्राइमरी कीवर्ड ले लेते हैं हम लोग, ठीक है। तो हमारा प्राइमरी कीवर्ड जो है वो हो जाएगा वेडिंग शेरवानीज, ठीक है। प्राइमरी कीवर्ड जो है वो हो जाएगा हमारा वेडिंग शेरवानी, और इसके सपोर्ट में जो हमें सीमेंटिक कीवर्ड्स रखने हैं वो हो जाएंगे गाइस हमारे जैसे वेडिंग शेरवानी फॉर मेन, ठीक है, वेडिंग शेरवानी फॉर मेन, और उसी तरीके से शेरवानी फॉर वेडिंग, ये हमारे सीमेंटिक कीवर्ड्स हो जाएंगे, ओके, शेरवानी फॉर मेन। और यहाँ पर आते हैं वेडिंग शेरवानी फॉर मेन हो गया, मेंस वेडिंग शेरवानी, इसको भी हम लोग यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर जो हमें टॉप फाइव दिख रहे हैं, जैसे शेरवानी फॉर वेडिंग जो है इसका सर्च वॉल्यूम भी ठीक ही है, ठीक है, बहुत ही पुअर नहीं है, और इसकी जो कीवर्ड डिफिकल्टी वो भी थोड़ी सी कम है, तो हम इसके साथ जा सकते हैं, फाइन। सो गाइस अगर हम इस स्पेसिफिक जो हम लोगों ने यहाँ पर कैटेगरी पेज देखा है इसी का एग्जाम्पल लें तो इस डायरेक्शन में हम लोग जो है Keyword Research कर सकते हैं। वहीं पर अगर हम लोग यहाँ पर आ जाएं जो जोधपुरी फर्नीचर वाली वेबसाइट है, और यहाँ पर हम ये मान के चलते हैं कि सोफ़ा के अंदर जो वुडन सोफ़ा कम बेड वाली कैटेगरी है, अगर हम इसको रैंक करना चाहें तो हम किस तरीके से कर सकते हैं इसको रैंक, ठीक है। तो वुडन सोफ़ा कम बेड, तो यहाँ पर बहुत सारे लोग हैं जो ये सर्च करते होंगे, तो वुडन सोफ़ा cum bed. Okay, मैं एंटर करता हूँ। सो गाइस यहाँ पर वुडन सोफा कम बेड जो हम लोगों ने एंटर किया और इससे जो रिलेटेड कीवर्ड्स हैं, अगर आप देखो wooden sofa cum bed online, इन सभी के वॉल्यूम्स बहुत कम है, but wooden sofa cum bed इसका जो वॉल्यूम है, सर्च वॉल्यूम, वो ठीक ही है, मतलब काफ़ी ज़्यादा है। अगर सेकंड वाला हम लोग जो वॉल्यूम देख रहे हैं उससे 400 से 3 गुना ज़्यादा है और कीवर्ड डिफिकल्टी भी 4 है। तो ये बेसिकली रैंकेबल है, ठीक है। बहुत सारे लोग हैं जो इस टाइप की कीवर्ड्स के ऊपर काम नहीं कर रहे होंगे, तो इसीलिए आप देख सकते हो यहाँ पर जो कीवर्ड डिफिकल्टी वो थोड़ी सी कम है। अगर हम यहाँ पर जो क्लिक्स के डिस्ट्रीब्यूशन उसकी बात करें तो 33% जो क्लिक्स हैं वो ऑर्गेनिक क्लिक्स हैं और बड़ी सारी सर्चेस ऐसी भी हो रही हैं, ठीक है, वुडन सोफा कम बेड को लेकर, जिसमें लोग सर्च कर रहे हैं और उसके बाद कहीं पर क्लिक नहीं कर रहे, मे बी वो बैक चले जा रहे हो या अपनी क्वेरी जो है उसको चेंज कर दे रहे हैं। तो यहाँ पर हमें थोड़ा सा यूजर बिहेवियर को भी समझना पड़ता है कि जब वो जब वो ई कॉमर्स रिलेटेड सर्चेस करता है तो वो किस टाइप से बिहेव करता है। सो गाइज अगर इस स्पेसिफिक पेज की बात करें, कैटेगरी पेज की स्पेशली बात करें, तो मैं इस कीवर्ड को यहाँ पर फाइनल करता हूँ। ये वाला जो हमारा कीवर्ड है वुडन सोफा कम बेड, और इस कीवर्ड को फाइनल करके ये वाला जो हमारा कैटेगरी पेज है इसको ऑप्टिमाइज करने की कोशिश करेंगे। और भी हम लोगों को डीप में जाने की जरूरत है, जैसे एक बार हम लोग वुडन सोफा सेट के ऊपर जाते हैं और इस कीवर्ड को और अच्छी तरीके से एनालिसिस करने की कोशिश करते हैं। इंडिया से लगभग 1200 के आसपास सर्चेज इसको हम ऑलरेडी देख चुके हैं। यहाँ पर वुडन सोफा कम बेड वही सेम टर्म वाला है, also rank for wooden cum bed के ऊपर भी रैंक करता है, वुडन स्ट्रीट के ऊपर भी रैंक करता है, ठीक है, फोल्डिंग बेड के ऊपर भी रैंक करता है। और यहाँ पर हमें सर्च इंजन रिजल्ट पेज की अभी पोजीशंस नहीं दिख रही हैं। सो गाइज यहाँ पर जो हम लोगों ने अभी कीवर्ड सेलेक्ट किया, जैसे वुडन सोफा कम बेड हम लोगों ने जो कीवर्ड उसको सेलेक्ट किया, तो इसका पेरेंट टॉपिक भी है। पेरेंट टॉपिक का मतलब ये होता है गाइज, तो जो हमारा कीवर्ड है उसका और ज़्यादा जनरलाइज्ड जो कीवर्ड हो सकता है, टर्म हो सकता है, ठीक है। तो ये मान के चलते हैं आखिर वुडन सोफा कम बेड जो है वो सोफा कम बेड वाली कैटेगरी के अंदर आता है, बट थोड़ा सा अगर आप स्पेसिफिक रहेंगे जैसे वुडन, क्योंकि आप प्योरली वुडन में डील कर रहे हैं, तो आप इस टाइप का जो आपका कीवर्ड है इसको आप बेसिकली प्राइमरी कीवर्ड मान सकते हैं। बट आपको ये कैलकुलेशन ज़रूर करनी होगी कि आप कितने ऑडियंस का जो ऑर्गेनिक क्लिक है वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं, या कितने सर्चेस के अराउंड जो क्वेरीज हैं उनके अराउंड जो ऑर्गेनिक क्लिक्स हैं वो आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं, राइट। तो गाइस आई बिलीव अभी आपको ये प्रोसेस समझ में आ गई होगी कि जो Keyword Research होती है Ecommerce Website की या ई कॉमर्स के ऊपर जो कैटेगरी पेजेस होती हैं उनकी जो Keyword Research होती है इस बात पे डिपेंड करती है कि उस Website का स्ट्रक्चर किस तरीके का है, और हमारा मेन फोकस जो है वो स्टार्टिंग में कैटेगरी पेजेस के ऊपर होना चाहिए। दोस्तों इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.